प्लीज सब्स्क्राइब माई चैनल टोनी तुम तयार हो बेटे हैं? हाँ बबुजी गधे को खोल दो हमें जल्दी जाना होगा वरना बाजार के लिए देर हो जाएगी ठीक है बबुजी क्या तुम तीनों ही गदे हो? क्या मतलब है तुम्हारा? मतलब ये है कि तुम दोनों में से कोई एक भी इसकी उपर नहीं बैठा है? अगर उसकी उपर बैठोगे नहीं तो फिर गदा रखने का फाइदा क्या है? सही कहां मैं भी यही बात सोच रहा था सुनो तुम इसके उपर क्यों नहीं बैठ जाते? देखो तु सही कितना आलची लड़का है वो खुद गधे पर बैठा है और अपने बाबुजी को धूप में पैदल चलने को कह रहा है? हाँ, अंदर की बात कौन जाने हो सकता इन दोनों में कोई जगडा हुआ हो इन्हें क्या पता कि मेरा मेरे बेटे के साथ क्या रिष्टा है? बाबुजी, क्या वो हमें करना ज़रूरी है जो दूसरे हम से करने को कहते हैं? बताईए ना बात समझो टोनी, हमें उनका मान रखना चाहिए अरे उस आदमी को देखो न, खुद आराम से बैठा है और अपने मासूम बेटे को धूप में पैदल चला रहा है क्या जमाना है? ओ बेचरा बच्चा, दखो कितना ठक गया है लेकिन उस आदमी को देया भी नहीं आती, बेचरा बच्चा लगता है तुम ठक गया बेटे, तुम भी मेरे साथ गदे पर क्यो नहीं बैठ जाते? क्या, आप हमें रोक क्यो रहे हैं? तुम्हारा चेहरा देखना चाता था, सही अंदाज़ा था, जरा भी शरम नहीं है शरम? तुम्हें इतनी भी शरम नहीं आई कि तुम दोनों के बोच से इस बेचारी की क्या हालत होती होगी? अरे नहीं, उपर वाला भी कैसे कैसे इंसान बनाता है, बेचारे गदे की हालत देखो, मैं कबसे लोगों को समझा रहा हूँ कि जानवर भी जीव होते हैं? ये बाबा मेरे बारे में क्या जानते हैं? मैंने गदे और टोनी दोनों को हमेशा अपने बेटे के तरह ही समझा है किसी को मुझे ये बताने की ज़रूरत नहीं कि गदा भी एक जीव है, अब मैं देख रहा हूँ कि ये ठक गया है ये भी पता है कि अब क्या करना है? सुनो, जरा इस खोटे से गदे को बादने मेरी मदद करो है अब क्या कर रहे हैं बाबू जी? और क्या कर सकता हूँ? इस गदे को अपने सिर पर तो नहीं ले जा सकते न? उस बुढ़े ने सही कहा था, गदा भी तो एक जीव होता है हे भगवाल, ये क्या किया मैंने? मेरा गधा मेरा बच्चा क्या तुम तिनों ही गदे हो? मतलब ये है कि तुम दोनों में से कोई भी उसके उपर नहीं बैठा है अगर उसके उपर बैठना ही नहीं था, तो फिर गदा रखने का फाइदा क्या है? तुम सब को ये कहानी पसंद आई न दोस्ता वो एक अच्छा आद्मी था, पर उसने सब को खुश करने की कोशिश की थी पर वो किसी को खुश नहीं कर पाई